सब्सक्राइब कीजिए Rajdhani educational group Pachkodiya YouTube channel को, बेल आइकन दबाइए लेटेस्ट एजुकेशनल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए और डाउनलोड कीजिए हमारा मोबाइल ऐप भी। हेलो डियर स्टूडेंट्स, जय हिंद जय राजधानी। मैं doctor Ramesh Yadav, Rajdhani education group Pachkodiya job net Jaipur से स्वागत करता हूं आपका जेनेटिक्स की दुनिया में। और ये मैंने स्टार्ट कर लिया है, इसमें कौन कौन स्टूडेंट्स ऑलरेडी आ चुके हैं देख लेता हूं एक बार। यहाँ पे पवन कुमार रायसिंह नगर से, सुमन मीना जयपुर से, रोहित यादव, सरिता यादव, गुरु चौधरी, सारे बच्चे आ चुके हैं। तो टाइम ज़्यादा खराब नहीं करना है। सभी को मेरी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। आरपीवीटी एग्जाम पोस्टपोन्ड हो गई है, स्वर्णिका कह रही है। वन शर्मा जी एग्रीकल्चर जय राजधानी बोल रहे हैं, सभी को जय राजधानी बेटा। श्वेता बिटिया जय राजधानी हो गया बेटा। प्रियंका बेटी खुश रहो। होकम लोधा जी जुड़ चुके हैं, उनको भी शुभकामनाएं। और कल वाले में कोई दिक्कत आई वो बोलो बेटा फटाफट। Any question from the previous classes, कोई क्वेश्चन हो बेटा? साक्षी बेटी आ चुकी है, आरती, सारे बच्चे आगे बेटा। कोई क्वेश्चन हो बोल दे बेटा। सतपाल भाई नो प्रॉब्लम, पढ़ाता जाके भाई प्रॉब्लम दो ही लोगों को नहीं आती, या तो जिनको समझ में आ गया उनको नहीं आती, और या जो पढ़ते नहीं उनको बिल्कुल भी नहीं आती। इसलिए ज़्यादा दिमाग लगाना ही नहीं। क्लियर है, सभी बच्चे कह रहे हैं क्लियर है, गुड, ठीक है बेटा, हो गया सभी का जय राजधानी, गुड इवनिंग सब हो चुका है। हम शुरू करते हैं नेक्स्ट टॉपिक, क्योंकि लास्ट टॉपिक बचा हुआ है। इसके बाद में जो टॉपिक है मॉलिक्यूलर जेनेटिक्स के, वो जितेंद्र सर ने पहले पढ़ा रखे हैं, वो डाले हुए भी है जी। वन शर्मा जी थोड़ा ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन ही डाले बेटा, इससे गलत हो जाता है बेटा, है ना। ये अभी यूं ही है, किसी को पता नहीं कि फर्स्ट सितंबर में होगी, ऐसे नहीं है, इससे क्या डिस्टर्ब होता है बेटा। फिलहाल कोई ऑथेंटिक सूचना ऐसी नहीं है बेटा, कहीं से भी नहीं है, कहीं से भी नहीं है। मतलब किसी ने कहा ना आपको तो वो सिर्फ यूं अंदाजे से कहा उसने और आपने यहाँ पे नोट कर दिया, इसको लिख दिया बेटा, गलत बात है। वन शर्मा एग्रीकल्चर कुछ भी नहीं है इस तरह का भी। चलिए नो प्रॉब्लम है, सही है। अरे सही नहीं है बेटा, कोई बात नहीं, सही है तो अच्छी बात बेटा। अभी और बात कर लेंगे इसके बाद। आज हम चलाने वाले हैं लिंग संलग्नता, सेक्स लिंकेज। मतलब लिंकेज में सेक्स लिंकेज आ गया, सेक्स गुणसूत्र जो लिंग गुणसूत्र होते हैं उनके साथ जुड़े हुए करेक्टर्स के बारे में हम पढ़ने वाले हैं, उनकी वंशागति कैसे होती है वो वाला पढ़ने वाले हैं। तो ये नया टॉपिक ये कल का अपना लास्ट हो चुका था। यहाँ पर लिंग संलग्नता सेक्स लिंकेज नया आ गया है। जब किसी लक्षण की जीन कहां पर रहे, एलोसोम्स पर रहे। बेटा लिंग गुणसूत्रों को बोलते हैं एलोसोम्स, सेक्स क्रोमोसोम कह दो या एलोसोम्स कह दो, और एलिंग को बोलते हैं ऑटोसोम्स। तो अगर कोई जीन है, किसी करेक्टर की जीन कहाँ पाई जाती है? गुणसूत्रों पे। हम पढ़ रहे हैं ना भाई, गुणसूत्रों पाई जाती है, मटर में गुणसूत्रों पे, मैंने कई बार पढ़ लिया है ना, समझात गुणसूत्रों पे होती है, उनको एलील बोलते हैं, ये वाला। तो अगर किसी लक्षण की जो जीन है वो किस पे मिल जाए? सेक्स क्रोमोसोम पर या एलोसोम्स पर मिल जाए। लिंग गुणसूत्रों का शब्द क्या काम में लेते बेटा? एलोसोम्स। तो उसको कहते हैं सेक्स लिंकेज या लिंग सहलग्नता, और उस जीन को बोलेंगे लिंग सहलग्न जीन, सेक्स लिंक्ड जीन। तो मैं समझ लूं भाई परिभाषा आपको याद हो गई। अगर कोई लक्षण है उसकी जीन लिंग गुणसूत्रों से जुड़ी हुई है तो वो जीन कहलाएगी लिंग सहलग्न जीन, और इस घटना को बोलेंगे लिंग सहलग्नता, मतलब जीन कहलाएगी सेक्स लिंक्ड जीन और इस घटना को बोलेंगे सेक्स लिंकेज। यस, एलोसोम कहते हैं लिंग गुणसूत्रों को जो लिंग निर्धारण के लिए जिम्मेदार होते हैं। जैसे मनुष्य की बात करें तो नर में एक्स वाई, मादा में एक्स एक्स, वो जो है ना बेटा वो कहलाते हैं सेक्स क्रोमोसोम, बाकी सारे कहलाते हैं ऑटोसोम या एलिंग गुणसूत्र। ठीक है, इसके बाद में लिंग सहलग्नता के प्रकार, टाइप्स ऑफ सेक्स लिंकेज यहां आ चुका है, और ये दो प्रकार की हो जाएगी भाई, कुछ एक्स के साथ जुड़े होंगे कुछ करेक्टर, कुछ वाई के साथ जुड़े होंगे, या वहां पर बैठना पड़ेगा जरूर, कुछ बुक दिखाने पड़ेंगे डायग्राम्स वगैरह कॉपी कर करके। तो लिंग सहलग्नता के प्रकार है भाई, सबसे पहला एक्स सहलग्नता। चलिए एक्स किसमें पाया जाता है? नर में पाया जाता है या मादा में पाया जाता है? एक्स गुणसूत्र किसमें पाया जाता है बेटा? नर या मादा, मतलब मेल या फीमेल। एक्स किधर मिलने वाला है? एक्स फीमेल मिलने वाला है, सुमन कह रही है, सुमन मीणा कह रही है दोनों मिलने वाला है। गुरु चौधरी बेटी रितु कह रही है फीमेल में मिलने वाला है। कुसुम कह रही है दोनों मिलने वाला है। फीमेल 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 दोनों में। पवन कुमार राय सिंह नगर कह रहे हैं दोनों मिलने वाला है। मादा लिखा था सुरेश मीणा जी ने, फिर उनको शायद शब्द सही नहीं लगा। भाई दोनों में मिलते हैं एक्स, तो फीमेल कैसे कहोगे आप? एक में दो एक्स होते हैं, एक में एक एक्स होता है, तो नर और मादा दोनों में एक्स तो दोनों में पाए जाते हैं बेटा। फीमेल कैसे बोल देंगे बेटा? दोनों में पाए जाते हैं। तो इसका मतलब जो एक्स गुणसूत्र पाए जाने वाली जीन है, या जिस जीन, जिस लक्षण के जीन, भाई जिस लक्षण के जीन एक्स गुणसूत्र पाए जाते हैं वो नर भी अगली पीढ़ी में लेके जाएगा, मादा भी लेके जाएगी, क्योंकि एक्स तो दोनों में ही पाया जाता है बेटा, एक्स तो दोनों में ही पाया जाता है। सही भाई। तो ऐसे लक्षण जिनकी जीन एक्स गुणसूत्र पर होती है वो एक्स लिंग सहलग्न, इन एक्स लिंग सहलग्नों की जो वंशागति होगी वो नर भी करेगा। वंशागति समझते हैं ना, मतलब हेरिडिटी या जो अगली पीढ़ी में जाना है वो नर भी ले जाएगा और मादा दोनों ले जाते हैं। समझ में आ गया होगा भाई। कॉकरोच का वीडियो नहीं चल रहा है, डाल तो दिया क्या बेटा? चलाना नहीं आ रहा होगा, वीडियो तो चल रहा होगा। किसका नहीं चल रहा और किसी बच्चे का? अच्छा प्रोसेसिंग चल रही है उसकी, अभी टाइम लगेगा बेटा उसमें, प्रोसेसिंग डलने में टाइम लग रहा है, अभी थोड़ी देर में चल जाएगा बेटा। अभी सुबह का है ना कॉकरोच, तो अब शाम को भी आएगा, लेकिन वो अभी डाला ही है इसलिए प्रोसेसिंग चल रही है उसकी।
ठीक है बेटा। हाँ, वाई की बात करें तो नर में, अकेले नर में होता है, बाकी एक्स तो दोनों में ही पाया जाता है। बिल्कुल सही बात है बेटा आपका, करेक्ट है। चलिए अभी हम उदाहरण एग्जाम्पल्स लेते हैं, मतलब एग्जाम्पल्स ऑफ एक्स लिंकेज के, एक्स लिंकेज के क्या क्या उदाहरण है, रख दे बेटा इसको। एक्स लिंकेज के क्या क्या एग्जाम्पल है वो वाले पढ़ने वाले बेटा। पीडीएफ भी डाली, पीडी तो पहले डल गई थी भाई, मशरूम की डाल देंगे बेटा, थोड़ा मशरूम का टॉपिक आएगा उससे में डाल देंगे। और अब लेते हैं एक एक को, सबसे पहले ले रहे हैं हम ड्रोसोफिला में आंखों का रंग, क्या ले रहे हैं भाई, फटाफट नोट करें। Eyes of the colour in Drosophila या ड्रोसोफिला आई कलर, बिल्कुल ये लेने वाले हैं, इसका एग्जाम्पल ले रहे हैं। अब इन्होंने कहा कि जो प्लस होता है वो लाल आंख वाली जीन है, मतलब अगर किसी में प्लस आ गया, एक्स के ऊपर प्लस लगा हुआ आ गया तो उसका मतलब उसकी आंखें कैसी कैसी हो सकती है, बस ड्रोसोफिला की लाल हो सकती है। और जो डब्लू आ रहा है वो सफेद आंखों वाली, इसका मतलब किसी एक्स पे डब्लू लगा हुआ आ गया तो वो कैसी होगी, सफेद वाली हो गई। ठीक है भाई, तो इसके आधार पे ड्रोसोफिला में ये जीनोटाइप मिलने वाले, जीनोटाइप जानते होंगे, देखिए एक दो जीनोटाइप बताओ। जैसे मैंने बोला कि एक्स के ऊपर मान लो प्लस लग गया, रेड आंखों वाली है, एक्स पे डब्लू लग गया तो वो व्हाइट कलर वाली आंख वाली है ड्रोसोफिला। तो आप बताइए देखिए कौन कौन से आपके हिसाब से ये क्या, एक एक बता दो मुझे तो कि सर ये जीनोटाइप बन सकता है, एक ही सिंपल एक। तब तक मैं चाय ले लेता हूं, एक आ जाए तुम्हारा। बेटी गलत है गोल्डन का, श्वेता बिटिया ने कैपिटल टी कैपिटल टी लिखा है, लेकिन बेटी मैंने जब कैपिटल टी की जगह शब्द ही बोल दिया ना बेटा, बेटा शब्द बोल दिया बेटा, अभी जस्ट ही मैंने बोला है, शब्द बोल दिया ना। यस, सुमन बेटी का बिल्कुल सही जवाब है, उन्होंने बनाया है कि एक्स डब्ल्यू और एक्स प्लस ऐसे लिख सकते हैं, बिल्कुल सही बात है बेटा। कुसुम बेटी का सही है, सुमन मीना बिटिया का सही नहीं, हाँ सही हो सकता है, इसका भी सही है, भी हो सकता है सही है भाई। अपन आप ये जो कैपिटल टी कैपिटल लिख रहे हैं इनका भी सही है, मैं गलत नहीं बता रहा हूं, लेकिन यहां तो कैपिटल टी की जगह हम ले क्या रहे हैं, हम ले रहे प्लस, कैपिटल टी की जगह क्या ले रहे हैं प्लस, या ले रहे हैं हम डब्ल्यू, मतलब कैपिटल टी स्मॉल टी इनमें से कोई सा मान लो, और उसको लगा भी किसके ऊपर रहे, एक्स के ऊपर, तो जीनोटाइप ऐसे बनेगा एक्स, उसके ऊपर प्लस लग सकता है, डब्ल्यू लग सकता है, फिर दूसरा भी वाई या एक्स जो भी लगेगा उसके ऊपर प्लस लगता है, डब्ल्यू लग सकता है, या नहीं भी लगे ये भी हो सकता है। तो जीनोटाइप ऐसे बनते बेटा। भाई बैठ रहा है समझ में, नेक्स्ट वाला ले ले। ये बने हुए जीनोटाइप आगे इसके। देखो पहला जीनोटाइप ये हो सकता है, आपके सामने आ चुका है। पहला जीनोटाइप हो सकता है कि ये कैपिटल टी की तरह ही बेटा, ये कैपिटल टी एक तरह से केवल ये सिंबल चेंज कर दिया, अक्षर चेंज कर दिया, इसकी जगह एक्स प्लस एक्स प्लस आ गया। क्या आ गया भाई, एक्स प्लस एक्स प्लस। अब देखो प्लस वाला क्या होता है, लाल आंखों वाला। देखो पहले तो एक्स एक्स है ना भाई, एक्स आ गया, एक्स आ गया तो क्या हो गई ये, मादा हो गई।
एक्स आते एक्स आते क्या हो गई, मादा हो गई। भाई एक्स एक्स किसमें मिलते हैं, मादा मिलते हैं। एक्स एक्स अपने भी मादा में होता है, ड्रोस उल्टा भी होता है, अभी आगे पढ़ेंगे कुछ में उल्टा आएगा, जहां पर एक्स एक्स वाला नर होता है, एक्स वाई वाली मादा होती है। लेकिन हम तो ड्रोसोफिला और मानव की तो लगभग सेम वंशागति होती है बेटा। तो यहां पर देखो एक्स आना एक्स आना, ये क्या हो गया भाई, मादा होगी, फीमेल हो गई। और उसके ऊपर प्लस लगा, प्लस लगना इसका मतलब दोनों ही लाल लाल, प्लस किसके लिए आ रहा है, लाल आंखों वाली ड्रोसोफिला, तो मादा हो गई और उसकी आंखें कैसी हो गई, लाल, तो ये हो गई लाल आंखों वाली मादा, जो कि होमोजाइगस है। ये जीनोटाइप बेटा, इसको बोलते हैं जीनोटाइप। अपन जैसे कैपिटल टी कैपिटल लिख दे, वो भी सही था, उन्होंने, मैं गलत नहीं बता रहा हूं उसको, लेकिन यहां पर अपन कैपिटल टी किसके वर्ड भी बोल दिया ना मैंने, भाई ये बोलना है वर्ड, उसके हिसाब से आपको बनाना था। बाकी आपको ये आता है, ये अच्छी बात है कि आपने कैपिटल टी स्मॉल टी लिखी है, साबित किया है कि आप जीनोटाइप जानते हैं। बहुत सारे तो जीनोटाइप जानते ही नहीं। किसी को पहला समझ में आ गया हो भाई? ये एक्स पे आप ही मत छोड़ो, एक दो तीन चार, चार अक्षर नहीं है, दो ही अक्षर है केवल। सिंबल एक्स के ऊपर प्लस, मतलब एक्स तो गुणसूत्र हो गया, प्लस उसके ऊपर जीन हो गई, फिर दूसरा एक्स गुणसूत्र हो गया, प्लस उसके ऊपर क्या हो गई, जीन हो गई, मतलब X chromosome plus gene, X chromosome chromosome plus gene. अब दोनों ही देखो सेम आ गए ना एक जैसे ही, जैसे कैपिटल टी कैपिटल टी आता है तो इसका मतलब कैसा हो गया, होमोजाइगस, समयुग्मजी हो गया ना, समयुग्मजी। और चूंकि दोनों ही प्लस प्लस है तो रेड आंखों वाली मादा होगी ड्रोसोफिला की, तो रेड आईज फीमेल होगी भाई। कितने बच्चों को लग रहा है समझ में आ गया? चलिए दूसरा ले लेते हैं। अभी की बार देखो भाई, इसमें प्लस आ रहा है, एक्स पे प्लस और एक्स पे डब्ल्यू। पहले तो देखो एक्स एक्स आ गया, that means female, X X आ गया, इसका मतलब क्या होगी, वो फीमेल हो गई, मादा हो गई। और प्लस और डब्ल्यू आ गया, तो देखो प्लस और डब्ल्यू में से जो प्लस होता है ना बेटा वो डोमिनेंट है, मतलब रेड आंखों रेड आंखों का जो जीन है प्लस वो डोमिनेंट है, और जो डब्ल्यू एस व्हाइट आईज वाला वो बेटा क्या है, रिसेसिव है। तो यहां पर क्या हो गया, हालांकि हो तो गई हेटेरोजाइगस ही है, हेटेरोजाइगस क्यों हो गई, क्योंकि दोनों एक जैसे नहीं आए, एक एक्स प्लस आ रहा है, दूसरा एक्स डब्ल्यू आ रहा है। तो जैसे ये कैपिटल टी आ गया, ये स्मॉल टी आ गया, यूं कह सकते हैं इसको आप, तो ये हेटेरोजाइगस हो गया ना भाई, तो इसको क्या कहेंगे हम, विषम युग्मजी या हेटेरोजाइगस। अब एक्स एक्स आ गया, इसका मतलब वो क्या हो गई, मादा हो गई। और प्लस डब्ल्यू के ऊपर क्या है बेटा, प्लस डब्ल्यू के ऊपर डोमिनेंट है। होता नहीं कि जैसे बड़ा टी और छोटा टी आ जाता है तो पौधा लंबा ही होता है, बड़ा आर छोटा आर आ जाता है तो भी लाल ही होता है, वो सफेद नहीं आता। तो सेम टू सेम हो गया भाई, सेम टू सेम हो गया। ये डोमिनेंट बेटा, कैपिटल वाला वर्ड जैसे लिखते हैं वो वाला है, और ये क्या है, रिसेसिव है। तो मादा हो गई, एक्स एक्स आते ही मादा हो गई, अलग अलग आते ही हेटेरोजाइगस हो गई, और प्लस जो है वो डोमिनेंट है तो लाल आंखों वाली हो गई। तो क्या मैं दूसरा वाला समझा गया भाई? हाँ, प्लस प्रभावी है, मनीष बारूपाल जी कह रहे हैं प्लस प्रभावी है। बेटा ये बहुत ईजी होते हैं, आप जो भी सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं ना बहुत ईजी होते हैं, बहुत ईजी।
बिल्कुल थर्ड वाला बना हुआ। अब की बार देखो एक्स एक्स दैट मीन्स मादा, मादा हो गई, ऐसे पढ़ो। फिर उसके बाद डब्लू डब्लू मतलब सफेद आंखें हो गई उसकी। फिर दोनों ही करेक्टर सेम आ गए, जैसे ये मान लो स्मॉल टी है तो ये भी स्मॉल टी हो गया, मतलब एक जैसे आ गए ना, तो होमोजाइगस हो गया। करेक्ट, करेक्ट हो गया भाई। मोबाइल बज रहा, आगे आ जाओ, देखो इधर एक्स आ गया, वाई आ गया, इसका मतलब कि बार ये मादा नहीं है बेटा, ये नर है, मेल है, तो यहां पर ये नर हो गया, मतलब मेल हो गया भाई, मेल हो गया, हो गया। इसके बाद में अलग अलग है, अलग अलग नहीं, एक पर है एक पर है ही नहीं। देखो एक पर प्लस जीन है तो वाई पर तो जीन ही नहीं है, वाई पर तो भाई जीन ही नहीं है। तो हमने जेनेटिक्स जब शुरुआत की थी ना, वहां पर पढ़ा था हमने कि कभी कभी ऐसा होता है कि एक ही जीन होती है, दूसरी होती ही नहीं, दूसरी जीरो हो सकती है। तो वहां पर एक वर्ड यूज किया था अर्धयुग्मजी, किसी को याद हो अर्धयुग्मजी या हेमिजाइगस, किसको याद है बताओ। देखिए हेमिजाइगस वर्ड किसको याद है? उसमें यह हुआ था कि एक हेमी मीन्स अर्ध, एक होता है दूसरा होता ही नहीं। देखो यहां पर एक पर तो है बेटा प्लस, दूसरे पे कुछ है ही नहीं, इसका मतलब आधा ही हो गया, आधा, एक ही जीन है दूसरा जीन ही नहीं है। जबकि होना क्या चाहिए, जीन की जोड़ी होनी चाहिए, लेकिन यहां पर एक ही जीन है दूसरे पर है ही नहीं, वाई पर है ही नहीं। वाई पर तो वैसे भी नहीं होगा, बताओ वाई पर क्यों नहीं होगा? क्योंकि हम पढ़ क्या रहे हैं इस समय, एक्स लिंक्ड करेक्टर्स, जो एक्स गुणसूत्र के ऊपर पाए जाने वाले करेक्टर वही पढ़ रहे हैं। यस हेमिजाइगस, शुरू में, शुरू के वीडियो देखना बेटा, पहले या दूसरी क्लास के अंदर ही पढ़ा था अपन ने, ठीक है। अब कहीं सोच रहे हो पहले चाय पी ले पटेल, बाद में पढ़ा दे आराम से, मन कौन का लगा ख्याल, सामने चाय सुल रहे हो मैं देख रहे थे बैठे बैठे, है ना। इन टर्मिनोलॉजी, यस गोल्डन का सही बोल रही भाई, दोनों में से एक काम कर ले, चाय पी ले या पढ़ा ले, दोनों में से एक धंधा कर ले। मान दिखा रहे भाई चाय पियो था मैं ही पी लेता एटसेट्रा। ये मजाक कईयों को समझ में नहीं आ रहा होगा, जो बहुत दूर के उनको समझ में नहीं आ रहा होगा सर क्या बोल रहे हैं, यहाँ की लोकल लैंग्वेज में बोल रहा हूँ बेटा। नो गुरुदेव, सुमन कह रही है नहीं सर कोई दिक्कत नहीं, चलिए कोई बात नहीं, थोड़ा सा एंजॉय भी जरूरी है बीच में। चलो भाई एक्स आ गया, वाई आ गया, नर हो गया, ये प्लस आ गया, इसका मतलब आंखें उसकी लाल हो गई। आंखें उसकी लाल क्यों हो गई भाई? क्योंकि प्लस लाल ही तो करता है। और ये हेमीजाइगस क्यों हो गया? क्योंकि एक पर तो आ गया, दूसरा तो जीन ही नहीं। एक्चुअली जो जैसे capital T small T, capital T capital T, लेकिन कभी ऐसा आ जाए कैपिटल टी और दूसरा हो ही नहीं, जीरो आ जाए, तो इसको क्या बोलेंगे? विषम युग्मजी, सम युग्मजी और ये अर्ध युग्मजी। तो यहां पर भी ऐसे आ रहा है, ऐसी कोई बात नहीं है। अच्छा समझ में आ गया भाई, गंगानगर तो समझ में आ गई मेरी बात, सतपाल को भी आ गई हनुमानगढ़ में। चलिए सही बात है। तो एक प्लस हो गया, एक प्लस हो गया, दूसरा है ही नहीं तो हेमीजाइगस हो गया, तो मैं मान लूं यहां तक क्लियर हो गया। दूसरा पकड़ो, एक्स आ गया, डब्ल्यू आ गया, इसका मतलब फीमेल, वो मेल हो गया, नर हो गया, और डब्ल्यू आ गया, इसका मतलब आंखें उसकी हो गई सफेद, और वही हो गया हेमीजाइगस। तो सारा कंसेप्ट क्लियर है भाई। मोनिका जाकड़ बिटिया प्रणाम कर रही है, बेटी खुश रहो, अच्छा करो, आगे बढ़ते रहो बेटा। तो ये सारा कंसेप्चुअल क्लियरिटी है भाई, किसी को दिक्कत है, सही है तो पी एस ए लिखे, समझ में नहीं आया तो नो लिखे बेटा, लेकिन वही लिखे, वही लिखे जो प्लीज टाइम पे आ गए थे, बाकी जो नए आए ना वो थोड़ा देख लेना, इसको समझ में आ जाएगा, ईजी है, वीडियो दोबारा चला के देख लेना। P S A, P S A सभी को आ गया। जय राजधानी सर जी बोल रहे, राहुल भाई सभी को आ गया भाई, पूजा बिटिया को आ गया, जोरपुरा, मेघना यादव का आ गया, रितु को आ गया, सुमन को आ गया। मजा भी आया होगा ना, मजा आता है ऐसे कि एक्स एक्स मादा प्लस प्लस आंखें लाल, दोनों एक जैसे होमोजाइगस, एक्स एक्स मादा, एक प्लस एक है ना, एक प्लस और एक डब्लू, इसका मतलब हेट्रोजाइगस, और प्लस डब्लू में प्रभावी है तो लाल आंखों वाली मादा, और वो भी कैसी है, हेट्रोजाइगस। मजा आता है ना ऐसे, एक्स एक्स मादा, डब्लू डब्लू सफेद आंखों वाली, और एक जैसे हो गए तो होमोजाइगस। एक्स वाई नर, प्लस आ गया तो एक आया, दूसरा नहीं आया तो हेमिजाइगस, और डब्लू एक ही आया तो हेमिजाइगस, दूसरा है ही नहीं वाई पे, लेकिन हो गया नर, तो एक्स वाई आते ही नर हो गया, एक्स एक्स क्या हो गई भाई, मादा हो गई। ऐसे मजा आ जाता है, ठीक है। अब देखो ये सारे जो क्या कह रहे हैं, देखो इन इन जीनोटाइप से हमें क्या क्लियर हो रहा है। ये जीनोटाइप शब्द होता है बेटा, इसको जीनोटाइप बोलते हैं, सब जीनोटाइप है। ये क्या है, genotype, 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 genotype. इन सभी जीनोटाइप से क्या लग रहा है कि मादा आंख के रंग के लिए या तो समयुग्मजी होती है या विषमयुग्मजी होती है। देखो मादा में दोनों हो सकते हैं, मादा आंख के रंग के लिए क्या हो सकती है भाई, होमोजाइगस या हेटेरोजाइगस, दोनों हो सकती है मादा तो। यहाँ पे देखो फीमेल क्या है, होमोजाइगस भी है, लेकिन जो नर होता है ना बेटा, मेल, मेल होता है वो कभी भी होमोजाइगस नहीं हो सकता। बताइए होमोजाइगस क्यों नहीं हो सकता? एक मेल होमोजाइगस क्यों नहीं हो सकता, वो हेट्रोजाइगस भी नहीं हो सकता, वो हेमीजाइगस ही क्यों है भाई? फीमेल दोनों हो सकती है, होमोजाइगस और हेट्रोजाइगस, लेकिन जो मेल है, पुरुष मतलब नर है, पुरुष तो नहीं बोलेंगे इसको, ये ड्रोसोफिला मक्खी है, फल मक्खी है, मेल जो है ना हेमीजाइगस ही क्यों होता है? कैरी मिनाटी जी भी आ चुके हैं, जय राजधानी बोल रहे हैं। हेमीजाइगस क्यों है बेटा? देखते किसका सही जवाब आता है। यस, मनके सेन जी ने सही जवाब दिया कि सिंगल एक्स ही होता है उसमें, और वाई पर यह करेक्टर हो नहीं सकता क्योंकि ये तो किस पे, यस, फिर आरती बेटी ने सही लिखा है वाई क्रोमोसोम के कारण, क्योंकि वाई पर होता ही नहीं ना। Gene is absent on it, it की जगह बेटा गोल्डनी का वाई लिख दो, वैसे परफेक्ट है, कोई दिक्कत नहीं, समझ में आ गया आपके।
एक ही एलील होते हैं, ये जवाब थोड़ी सही है। एक ही एलील क्यों होता है, ये भी तो कारण हो सकता है ना उसका। तो उसका जवाब क्या आएगा भाई, वाई पर ये जीन होता ही नहीं, आंखों के रंग का जीन वाई पे कभी होता ही नहीं, वो किससे जुड़ा हुआ है, केवल एक्स पे ही जुड़ा हुआ है। ये सही जवाब है इसका। चलिए हो गए। तो मादा तो हमेशा क्या हो सकती है बेटा, हेटेरोजाइगस भी हो सकती है, होमोजाइगस भी होती है, लेकिन नर हमेशा आई कलर के लिए नर हमेशा क्या रहेगा, हेमीजाइगस ही रहेगा। क्यों, क्यों मतलब क्यों, क्योंकि वाई पर कभी हो ही नहीं सकता, इसलिए केवल एक्स एक ही रह गया, इसलिए वाई पर। हाँ सर, होमोजाइगस होने के लिए दो ए, होना जरूरी है, सही बात है, दो जीन होना जरूरी है, चाहे वो और हेटेरोजाइगस दोनों के लिए दो जरूरी है, लेकिन यहाँ पर वाई पर होता ही नहीं। बिल्कुल सही जवाब बेटा सुमन। आगे चलते हैं। हम्म अभी लेते हैं नेक्स्ट, ये क्वेश्चन आ सकता है कि निम्न में से एक्स गुणसूत्र पर पाए जाने वाला लक्षण है। तो एक करेक्टर आपको बता दिया गया बेटा, eye colour of the Drosophila, eye colour of the Drosophila. अब दूसरा आ गया हीमोफीलिया। इसका मतलब हीमोफीलिया के करेक्टर्स भी कहां पाए जाते हैं भाई, हीमोफीलिया करेक्टर्स भी एक्स गुणसूत्र पर ही पाए जाते हैं, एक्स क्रोमोसोम पर ही पाए जाते हैं। ठीक है, तो हीमोफीलिया जानते होंगे, हीमोफीलिया नाम सुना होगा हीमोफीलिया का सभी बच्चों ने। क्या होता है हीमोफीलिया में, छोटा सा लिख दिया, हीमोफीलिया में क्या होता है, हीमोफीलिया में होता क्या बेटा, हाँ हीमोफीलिया भी एक्स क्रोमोसोम पे होते हैं। इनकी स्पेलिंग वगैरह जब आपको दिख रहा हो ना बेटा सही टाइप किया करो, नहीं तो ये आदत पड़ जाएगी तुम्हारी ऐसे ही लिखने की। तो उसकी स्पेलिंग सही टाइप करने की कोशिश किया करो बेटा, देख के, ऐसे आपको धीरे धीरे समझ में आएगा। नहीं जानते, रितु नहीं जानती है कितना
सर नेट बंद हो गया एकदम से, रुक रुक हो रहा नेट। live class चल रही। हाँ हाँ वो बाहर से चलो। ठीक है।
कौन सा
सर
कौन डरेगा, फोन कौन डरे?
हम्म। नहीं आप वो कर रहे जो फिर बात करें। सर होएगी क्यों?
सर क्लास चल रही।
छोड़ो फिर यार, बच्चा तो मना करा और गाइस।
आ रही है सर जी आवाज? इट्स वर्किंग. जुड़ गए भाई? थोड़ा सॉरी बोलेंगे बेटा, थोड़ा ज़्यादा बड़ा नेट इश्यू आ गया था, आपके 10 या 15 मिनट खर्च कर दिए, फालतू के खराब कर दिए। और अब आ रही है मेरी आवाज़, पहुंच रही है क्या? मैं जुड़ पा रहा हूं? क्या आप मेरी आवाज़ सुन पा रहे हैं? हाँ, क्या आप मेरी आवाज़ सुन पा रहे हैं? क्या आप मुझे देख पा रहे हैं? या फिर से नेटवर्क इश्यू आ रहा है? रिफ्रेश जरूर कर ले बेटा, रिफ्रेश एक बार रिफ्रेश कर ले, सही है, ओके। चलिए शुरू करते हैं आगे। थोड़ा सा हो जाता है बेटा, बड़े बड़े शहरों में छोटे छोटे बच्चे वापस आ गए, स्पीड से आ गए, देखो जबरदस्त, उनको पता लग गया, वापस आ गए सर। आगे बेटा हो जाता है बेटा, बड़े बड़े शहरों में छोटी छोटी बातें हो जाते हैं। जी सर सुन पा रहे बिल्कुल। चलिए आगे चलते हैं। अभी बात करते हैं हीमोफीलिया की। कुछ बच्चों ने यहाँ लिखा भी था, मैं सारा देख रहा था। हीमोफीलिया जो होता है ना बेटा, इसमें क्लोटिंग नहीं होती ब्लड की, मतलब थक्का नहीं बनता है। थक्का जानते होंगे, जैसे कहीं चोट लग गई तो वहां पर क्लोटिंग होना जरूरी नहीं, तो फिर ब्लड अपने आप रुकेगा नहीं, तो क्लोटिंग नहीं होती है। यस, ब्लड क्लोट नहीं बनता हीमोफीलिया में। हरीश प्रजापति जी का काफी देर से आ रहा है ये कमेंट, इनका बहुत ही बढ़िया लिखा है इन्होंने कि एक बार कहीं चोट लगी तो खून बहता ही रहता है, वही रोग क्या कहलाता है, हीमोफीलिया कहलाता है। हालांकि बहुत कम लोग बार ऐसा होता है, बहुत एक ब्रिटेन के शाही परिवार में इसको देखा गया था, वहां पर ये प्रॉब्लम थी कि ऑटोमेटिक अपने आप जो है ना कभी ब्लड रुकता नहीं है, थक्का बनता नहीं है, उसी को बोलते हैं हीमोफीलिया। तो देखो हीमोफीलिया की जीन अप्रभावी और एक्स संलग्न होती है, वही भाई रिसेसिव होती है जीन इसकी। इसकी जीन कैसी होती है बेटा, रिसेसिव होती है। तो रिसेसिव हो गई और वही एक्स लिंक्ड हो गई, मतलब एक्स क्रोमोसोम के साथ ही जुड़ी हुई होती है भाई। इसके आधार पे इसको दो, इसको दो जीनोटाइप बनेंगे इसके, एक तो मतलब दो नहीं, निम्न प्रकार के बनेंगे। कौन कौन से बनेंगे? एक तो बनेगा बेटा एक्स एच एक्स। अभी यहां पर बताओ क्या ये एक्स के ऊपर एच लगा हुआ है, दूसरे एक्स पर एच नहीं लगा हुआ है, इसको क्या बोलेंगे आप? होमोजाइगस, हेटेरोजाइगस या फिर हेमीजाइगस? यस, विक्टोरिया, ये बिल्कुल नाम भी लिखा है, विक्टोरिया जो महारानी थी ब्रिटेन की, उनकी ये प्रॉब्लम थी। भाई सही चल रहा है हमारा, अब की बात थोड़ा ठीक चल रहा है, हेमी बोलेंगे, चलो ये बात सही है आपका। ये इसमें क्या होता है कि जो एक्स एच एक्स एक्स वाली जो मादा होती है वो तो जिंदा ही नहीं रहती, इसकी मृत्यु हो जाती है बेटा। अगर ये दोनों प्रभावी आ गई, मतलब दोनों ही जो है ना अप्रभावी, सॉरी पहले तो ये जीन क्या होती है, स्मॉल वाली रिसेसिव होती है, इसलिए यहां पर छोटा एच लिखा हुआ है। तो जब दोनों रिसेसिव आ गई यानी समयुग्मजी अवस्था में दोनों अगर रिसेसिव जीन आ गई, वो तो मादा जन्म ही नहीं लेती है, उसकी तो बचपन में ही, मतलब जन्म लेने का मतलब बहुत छोटी सी की मृत्यु हो जाती है बेटा। तो इसका मतलब अगर दोनों प्रभावी आ गई, अप्रभावी जीन आ गई, समयुग्मजी अवस्था में आ गई, तो मादा रोगी होगी और उसकी क्या हो जाएगी, मृत्यु हो जाएगी, बचेगी नहीं वो, ठीक है। लेकिन एक आ जाए, एक आ जाए और दूसरे एक्स पर नहीं आए, वो मादा होती है वाहक, यानी उसमें लक्षण दिखाई नहीं देंगे, लेकिन अगली पीढ़ी में उस उस जीन को लेके जा सकती है वो। एक बार फिर से देखिए, अगर एक ही आया है हीमोफीलिया का जीन, एक एक्स पर है दूसरे पर नहीं है, तो वो मादा या फीमेल क्या होगी, कैरियर होगी, वाहक होगी। लेकिन अगर दोनों पर आ गया, दोनों पर एच एच आ गया, मतलब दोनों एक्स पर H gene H gene haemophilia का जीन आ गया रिसेसिव फॉर्म के अंदर, तो उसकी हो जाएगी डेथ, उसकी क्या हो जाएगी भाई, डेथ हो जाएगी। अब देखो यहां पर कितनी चीटिंग की गई है। अगर महिला है, बच्ची है, तो उसके एक एच आने पर, एक एच आने पर वो केवल वाहक हो रही, उसमें रोग नहीं दिखाई दे रहा। लेकिन वही अगर एक एच नर में आ जाए, पुरुष में आ जाए, तो बेचारे वो रोगी हो जाता है। पुरुष क्या हो जाता है, रोगी हो जाता है। महिला केवल कैरियर हो जाएगी, मतलब मादा हमेशा केवल वाहक होती है, क्योंकि रोगी तो वैसे ही मर जाती है, और नर जो है ना बेचारा रोगी होता है, जबकि दोनों में इस पर भी एच आया, इस पर भी एक एच आया, लेकिन यहां थोड़ी चीटिंग की गई है भगवान के द्वारा, ठीक है भाई। तो मादा हमेशा क्या होती है हीमोफीलिया के लिए, कैरियर होती है, अगली पीढ़ी में ले जाती हो। और नर क्या हो सकता है, नर कभी कैरियर नहीं होता है, नर तो रोगी होता है। नर तो क्या होता है भाई, बीमारी होता है, पेशेंट होता है। देखो X H X H genotype वाली मादा की शिशु अवस्था में मृत्यु हो जाती है, छोटी अवस्था में मृत्यु हो जाती है, क्योंकि ये होमोजाइगस में ये जीन जो है ना घातक जीन बन जाती है। वो घातक जीन है, घातक जीन जानते होंगे, पहले पढ़ चुके हैं हम, लिथल जीन, जिसके बनने मात्र से ही प्राणी की मृत्यु हो जाती है। तो यहां पर देखो दो चीज है, अगर मादा है तो वो वाहक ही रहेगी, जो रोगी होगी वो मर जाएगी। नर रोगी हो सकता है, नर क्या हो सकता है भाई, रोगी हो सकता है, क्योंकि मादा क्या है, शिशु अवस्था में खत्म हो जाती है, बचपन में खत्म हो जाती है। अगर ये दोनों जीन समयुग्मजी अवस्था में आ गए, अप्रभावी है लेकिन समयुग्मजी आ गए, ठीक है, हाँ महान्याय बिल्कुल, जिसके कारण भ्रूण अवस्था में इसकी क्या हो जाएगी, मृत्यु हो जाएगी, क्योंकि घातक जीन है। तो क्या मैं हीमोफीलिया को समझा पाया क्या भाई, ये वाला जो लिखा हुआ है समझ में आ गया? हाँ, नर रोगी हो सकता है, मादा केवल वाहक होती है। अगर मादा में दोनों एच एच आ गए, मतलब अप्रभावी दोनों होमोजाइगस कंडीशन में आ गए रिसेसिव, तो उसकी हो जाएगी डेथ, ठीक है भाई। और घातक या लिथल जीन आप जानते हैं, जिनके बनने मात्र से प्राणी की मृत्यु हो जाती है। सुमन कह रही सर एक बार और बताओ बेटा, क्या बताना है। यहां पर जीनोटाइप ये वाले बनते हैं, तीन जीनोटाइप बनते हैं हीमोफीलिया की।
देखो ये एक्स क्रोमोसोम, ये है एक्स गुणसूत्र, और एक्स गुणसूत्र पे ये क्या लगा दिया मैंने, ये जीन लगा दिया। ये क्या लगा दिया भाई, जीन लगा दिया। अगर मान लेते किसी, ये दो एक्स कर दिया मैंने, इसका मतलब एक्स एक्स महिला हो गई, और महिला के दोनों ही एक्स गुणसूत्र पे एच या हीमोफीलिया का जीन आ गया, तो इसकी हो जाएगी डेथ। इसकी क्या हो जाएगी भाई, इस महिला की बचपन में डेथ हो जाएगी, क्रॉस, गजनी क्रॉस, ठीक है। उसके बाद लिथल जीन माउस में, ये तो पढ़ा भी दिया ना बेटा मैंने बहुत सारे लिथल जीन तो पढ़ा दी बेटा पहले ही, मनीष बारूपाल जी पिछली क्लासों में बात हो चुकी लिथल जीन की बहुत बार। दूसरा ले लो केस नंबर दो, अगर मान लेते हैं एक्स हो और उसके ऊपर एक पर हीमोफीलिया का जीन हो और दूसरे पर नहीं हो, तो पहली बात तो एक्स एक्स होती ही मानव है तो क्या होगी, फीमेल हो गई, और एक पर है दूसरे पर नहीं, तो ये फीमेल क्या होगी फिर, ये कैरियर होगी, ये कभी रोगी नहीं होगी, अगली पीढ़ी में केवल रोग को ले जाने वाली होगी, इसके अंदर जीन तो होगा लेकिन ये बीमार नहीं होगी, इसके रोग नहीं होगा, इसके क्लोटिंग वाली जो प्रॉब्लम आ रही है ना, थक्का नहीं बनने वाली, वो इसके नहीं होगी, महिला के नहीं होगी। लेकिन अगर यही ऐसे हो जाए कि एक एक्स है, जैसे नर की बात करें अपन, एक एक्स है और दूसरा वाई होता है नर में, एक एक्स है उसके ऊपर है मान लो, और दूसरे वाई पर नहीं, वाई पर तो वैसे भी नहीं होगी क्योंकि जीन ही किस पर रहती है हीमोफीलिया की, तो एक्स पर रहती है, वाई पर तो वैसे भी नहीं रहती है, ठीक है भाई। तो यहां पर एक एक्स पर एच है, दूसरे पर वाई पर, वाई पर तो होती ही नहीं है ना भाई, वाई पर तो होती ही नहीं वैसे भी। तो ये क्या होगा नर, ये रोगी हो जाएगा बेटा, ये डिजीज्ड हो जाएगा, रोगी नर हो जाएगा ये। तो तीन ही जीनोटाइप बन रहे हैं, फीमेल कैरियर हो सकती है, मेल पेशेंट होता है, रोगी होता है, मतलब डिजीज्ड होता है, और अगर दोनों सेम आ गई, दोनों एक जैसी आ गई, दोनों रिसेसिव और सेम आ गई, तो वो क्या हो जाएगा भाई, वो डेथ हो जाएगी, उस महिला की, फीमेल की डेथ हो जाएगी। या यूं भी कह सकते हैं कि फीमेल कभी भी रोगी नहीं होगी तो मेल कभी भी कैरियर नहीं होगा, ठीक है भाई। फीमेल रोगी क्यों नहीं होगी, क्योंकि वो रोगी होती है, उसकी डेथ हो जाती है। सही है, अब तो समझ में आ गया सभी को। चलिए आगे चलते हैं, आगे ले बेटा। अभी आगे हीमोफीलिया की खोज किसने की थी, जनरल बातें हो गई, किस किस की वजह से होता है ये। तो हीमोफीलिया की खोज की थी जॉन ओटो ने। कौन से ओटो ने की थी भाई, जॉन ओटो। हीमोफीलिया को डिस्कवर करने वाले थे जॉन ओटो, पहले लिख दिया बच्चों ने, जॉन ओटो ने खोजा, बिल्कुल बेटा ठीक है, जॉन ओटो ने खोजा। इसकी वंशागति क्रिस क्रॉस वंशागति भी कहलाती है। क्रिस क्रॉस वंशागति इसी टॉपिक में आने वाली है। क्रिस क्रॉस में क्या होता है, जैसे कोई करेक्टर है वो फीमेल, जैसे नानी है ना भाई, या दादी, दादी से पिता, पिता से फिर मान लो वापस बेटी में आ गई, मतलब दादी से पोती में आ गई, तो इस तरह का जो होता है ना जिसमें मेल फीमेल फीमेल मेल ऐसे बीच बीच में आ जाते हैं, वो वाले कहलाते हैं क्रिस क्रॉस इनहेरिटेंस।
समझ में आया भाई? दादी से मान लो कोई पोती में लक्षण आ रहा है, कोई करेक्टर दादी से पोती में आ गया तो बीच में कौन आ गए? पापा आ गए ना, एक मेल आ गए। इस तरह का जो होता है ना केस, वहां पर बोलते हैं उसको क्रिस क्रॉस इनहेरिटेंस। तो इसकी वंशागति क्रिस क्रॉस वंशागति जो है ना कहलाती है, क्रिस क्रॉस इनहेरिटेंस कहलाता है। इसको आगे डिटेल पढ़ लेंगे, फिलहाल यहां तक। अब देखिए हीमोफीलिया के कई प्रकार है, यहाँ थोड़ा बहुत उनके बारे में दिया हुआ है, बाकी डिटेल और एक चैप्टर में आगे आएगा। जैसे हीमोफीलिया ए, पहला कौन सा है भाई? हीमोफीलिया ए। हीमोफीलिया ए जो है ना बेटा, ये एक ब्लड क्लोटिंग जो है ना फैक्टर होता है, जिसका नाम होता है रक्त स्कंदन कारक एट या ब्लड क्लोटिंग फैक्टर एट की वजह से होता है, ठीक है। इसके बहुत ज्यादा ज्यादा क्वेश्चन आते हैं, बिल्कुल बेटी। तो ये किससे हो रहा है भाई? हीमोफीलिया कौन से कारक की वजह से हो रहा है, किस कारक की अनुपस्थिति से हो रहा है? ये हो रहा है ब्लड क्लोटिंग फैक्टर एट, जिसका पूरा नाम होता है ए एच जी, इसको ए एच जी भी लिखते हैं, एंटी हीमोफिलिक ग्लोबिन फैक्टर। तो फैक्टर आठ का दूसरा नाम होता है ए एच जी फैक्टर। तो हीमोफीलिया ए याद ही करना, हीमोफीलिया ए किससे हो रहा है? बोला ब्लड क्लोटिंग फैक्टर आठ की वजह से हो रहा है, आठ आठ एट है ना भाई। और इसका दूसरा नाम क्या होता है फैक्टर एट का? इसका दूसरा नाम होता है A H G, anti haemophilic globin factor, anti haemophilic globin factor, इसकी कमी से होता है, इसकी अनुपस्थिति से होता है। क्लियर है भाई? ये फैक्टर है, काफी सारे फैक्टर होते हैं। तो आठवें नंबर का जो फैक्टर है बेटा, इसकी कमी से क्या होता है? हीमोफीलिया ए हो जाता है। अभी लेते हैं हम हीमोफीलिया बी, ये होता है ब्लड क्लोटिंग फैक्टर नंबर नाइन की कमी से। तो नाइन की कमी से बी होवे, एट की कमी से ए होवे। नाइन की कमी से बी होवे, एट की कमी से ए होवे। कोई दिक्कत है भाई? फैक्टर से, ये फैक्टर्स का नाम है। और नाइन का भी दूसरा नाम है, नाइन को बोलते हैं PTC, plasma thromboplastin component factor. तो फैक्टर नाइन का दूसरा नाम क्या हो गया? पीटीसी। इनको नोट कर लेना भाई, कॉपी होगी तुम्हारे पास, या नोट्स पे पहले ऑलरेडी जो पढ़े उनके पास होंगे, या नोट्स होंगे कुछ ना कुछ वहां होगा। तो पीटीसी फैक्टर नंबर नाइन का दूसरा नाम है पीटीसी, और पूरा नाम क्या हो जाए पीटीसी का? Plasma thromboplastin component factor. और एक होता है हीमोफीलिया सी, ये होता है कारक नंबर 11 की कमी से, रक्त स्कंदन कारक नंबर 11, जिसका नाम होता है पीटीए, प्लाज्मा थ्रोम्बोप्लास्टिन एंटीसीडेंट। क्या बोला? प्लाज्मा थ्रोम्बोप्लास्टिन एंटीसीडेंट फैक्टर की अनुपस्थिति से होता है। और इसका जो जीन है सी वाले का, हीमोफीलिया सी का जीन, वो ऑटोसोम पर मिलता है बेटा। बाकी किस पे मिल रहे थे? एक्स क्रोमोसोम पर, यानी कि एलोसोम पर, लिंग गुणसूत्रों पे। लेकिन ये किस पे मिल रहा है? एलिंग पे। ऑटोसोम क्या होते हैं? एलिंग गुणसूत्र। What is autosome? एलिंग गुणसूत्रों को कहते हैं ऑटोसोम।
ठीक है, ये क्वेश्चन भी है कि हीमोफीलिया सी का जो फैक्टर है या जो जीन है वो किस पर पाया जाता है बेटा, किस पर रहता है? तो वो रहता है ऑटोसोम्स पर या एल लिंग गुणसूत्रों पर। बाकी जो ए और बी वाले थे वो किस पे रह रहे थे? एलोसोम्स पर, मतलब लिंग गुणसूत्र पर। लिंग भी कौन से वाले पे? ए पर। लिंग भी कौन से पे थे भाई? ए पर थे। तो एक बार मुझे फटाफट फटाफट एक बार दोबारा बता दे, हीमोफीलिया ए किसकी कमी से हो रहा है? केवल कारक का नाम और केवल शॉर्ट लिखना उसका। हीमोफीलिया ए किसकी कमी से हो रहा है, उस कारक का केवल नंबर लिखेंगे आप और उसको शॉर्ट में उसका नाम बिल्कुल ही शॉर्ट में जल्दी से। आठवें नंबर कारक से हो रहा है, उसका ब्रैकेट में वो भी A S C, A S C नहीं बेटा ए एच जी, बिल्कुल सही है। और हीमोफीलिया बी, हीमोफीलिया बी किससे हो रहा है भाई? हीमोफीलिया बी कौन से नंबर कारक से हो रहा है? वेक्टर नहीं बेटा, फैक्टर। मोनिका जाकड़ बिटिया फैक्टर, एफ आएगा, फैक्टर ना, F A C T O R. हाँ, इसका हो गया पीटीसी आपके सामने ना, प्लाज्मा थ्रोम्बोप्लास्टिन। और इसके बाद में ये सी वाला हीमोफीलिया सी कौन से कारक की कमी से हो रहा है? ये हो रहा है सी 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 ग्यारहवें नंबर कारक की कमी से हो रहा है। ठीक है भाई, ग्यारहवें। और ग्यारहवें वाले का नाम क्या हो गया आपका? पीटीए, मतलब प्लाज्मा थ्रोम्बोप्लास्टिन एंटीसीडेंट, एंटीसीडेंट। ठीक है, हो गया। चलिए, आप दो कैरेक्टर जान चुके हैं जो एक्स लिंक्ड है, मतलब जिनका जीन एक्स क्रोमोसोम के ऊपर है। अब आ गया कैरेक्टर नंबर थ्री जो एक्स गुणसूत्र पर है जिसका जीन, और वो है कलर ब्लाइंडनेस या वर्णांधता। वर्णांधता या कलर ब्लाइंडनेस की खोज की थी होर्नर ने। तो होर्नर ने, होर्नर ने कलर ब्लाइंडनेस खोजा। होर्नर ने भाई, होर्नर ने कलर ब्लाइंडनेस खोजा। Horner colour blindness, Horner colour blindness, Horner ने भाई, होर्नर ने कलर ब्लाइंडनेस खोजा। ठीक है भाई, होर्नर ने क्या खोजा भाई? Colour blindness. इसकी वंशागति भी सेम हीमोफीलिया के समान ही होती है। हीमोफीलिया में बताओ तो कितने प्रकार के जीनोटाइप बनते हैं? हीमोफीलिया में जस्ट ही पढ़ा था हमने, कितने प्रकार के जीनोटाइप बने थे? कितने प्रकार के, केवल संख्या लिखनी है कितने, फिर मैं बना के बता दूंगा। तीन प्रकार के, वेरी गुड बेटा, तीन बने थे। तीन कौन कौन से बने थे? एक था X H X H, sorry X H X H, female थी उसकी डेथ हो जाती थी। दूसरा एक्स एच एक्स, ये फीमेल थी केवल कैरियर थी। और तीसरा एक्स एच वाई, ये डिजीज्ड मेल था, मतलब बीमार या रोगी था। तीन थे ये। सेम टू सेम ही कलर ब्लाइंडनेस में होता है, लेकिन कलर ब्लाइंडनेस में क्या होता है, डेथ नहीं होती है, है ना, डेथ नहीं होती बेटा, मृत्यु नहीं होती। बाकी सेम टू सेम इसी की तरह सेम टू सेम बनेंगे। जैसे आप कलर ब्लाइंडनेस के लिए आप सी ले लेते हैं यहाँ, तो यहाँ पर ये सी हो जाएगा इसकी जगह, सी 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 और सी, वैसे के वैसे हो जाएगा ये, बस इसमें डेथ नहीं होगी। हीमोफीलिया में एच जीन ले रहे थे, यहाँ पर क्या ले लेंगे हम, सी ले लेंगे। अब बताओ देखिए कौन सा क्या होगा। मैंने मान लो ये लिखा, ये ये एक जीनोटाइप लिखा एक्स सी एक्स सी, बोलो क्या होगा, ये फीमेल होगी या मेल होगा, और कलर ब्लाइंडनेस होगी या नहीं होगी। अगर आपको लगता है फीमेल है तो एफ वाई लिखे, मतलब फीमेल यस, मेल है तो एम वाई लिखे, और फीमेल नहीं है मतलब फीमेल है लेकिन कलर ब्लाइंडनेस नहीं होगी तो एफ एन लिखे, और मेल है कलर ब्लाइंडनेस तो एफ एम एन लिखे। फीमेल होगी, कलर ब्लाइंडनेस होगी इसको, female yes, F Y F Y yes, female होगी, और यस का मतलब उसके कलर ब्लाइंडनेस होगी। ये वाला, ये वाला बोलो, इसको डिजीज होगी या नहीं होगी? एफ एन, सुमन मीणा करी फीमेल है लेकिन होगी नहीं इसको। कुसुम बेटी करी वेक्टर होगी है, बिल्कुल सही बात है बेटा, इसको डिजीज नहीं होगी क्योंकि ये क्या होगी, कैरियर होगी, अगली पीढ़ी में लेके जाएगी बस, सही है आपका। और ये हो तो मेल होगा, ये रोगी होगा अब नहीं होगा, एम वाई मेल यस, बिल्कुल सही बात है, मेल होगा और वो क्या हो जाएगा, डिजीज हो जाएगा। तो यहां पर मादा जो है ना बेटा, वो एक केस में क्या हो रही है, कैरियर हो रही है, बाकी ये डिजीज होती है, मरती नहीं है। मतलब यहाँ पर मादा भी बीमार हो सकती है, रोगी हो सकती है, नर भी रोगी हो सकता है। जबकि उधर क्या था हीमोफीलिया में, मादा कभी मिलेगी नहीं क्योंकि वो बचपन में ही शिशु अवस्था में क्या हो जाती है, खत्म हो जाती है, अंदर के अंदर ही, है ना, पेट के अंदर ही, माँ के गर्भ में ही खत्म हो जाती है वो छोटी अवस्था में। चलिए हो गया भाई, समझ में आ गया तुम्हारे। तो देखो खोज हॉर्नर ने की थी, वर्णांतता की जो हेरिडिटी होती है, वंशागति होती है, वो हीमोफीलिया जैसी होती है, किंतु वर्णांतता एक लीथल डिजीज नहीं है, मतलब घातक रोग नहीं है, और नर मादा दोनों में मिलने वाला है। जबकि वहां पर क्या था, केवल मादा मिल रहा था, नर में, सॉरी मादा में नहीं मिल रहा था, नर में मिल रहा था। तो क्लियर हो गई, यहां मरने वाला खेल नहीं है। बाकी हीमोफीलिया और कलर ब्लाइंडनेस दोनों सेम होते बेटा।
अब ये वर्णांधता कलर ब्लाइंडनेस के कुछ टाइप्स भी यहां दिए हुए हैं। सबसे पहला है प्रोटेनोपिया। प्रोटेनोपिया ये लाल रंग के लिए होता है, मतलब लाल रंग आदमी को जो है ना दिखता नहीं है बेटा, लाल कलर नहीं दिखता है। ये ऐसी अगर वर्णांधता या कलर ब्लाइंडनेस हो तो उसको बोला जाता है प्रोटेनोपिया। तो for red colour protanopia, for red colour protanopia. Protanopia किसके लिए होता है? कलर ब्लाइंडनेस का प्रकार है रेड कलर के लिए। रेड कलर में अगर किसी को दिक्कत आ रही है तो उसको प्रोटेनोपिया टाइप का कलर ब्लाइंडनेस है भाई, सही है। अगर किसी को हरे रंग में दिक्कत आ रही है पहचानने में तो उसको है ड्यूटेरोनोपिया प्रकार का कलर ब्लाइंडनेस है। प्रोटेनोपिया लाल कलर के लिए होता है और ड्यूटेरोनोपिया किसके लिए होता है? हरे रंग के लिए होता है। और एक होता है ट्राइटेनोपिया, ये नीले रंग के लिए होता है, नीला। ट्राइटेनोपिया किसके लिए हो जाएगा? नीले के लिए। तो तीनों याद होने चाहिए बेटा, प्रोटेनोपिया, प्रोटेनोपिया रेड कलर के लिए, ड्यूटेरोनोपिया, ड्यूटेरोनोपिया ग्रीन कलर के लिए, ट्राइटेनोपिया, ट्राइटेनोपिया ब्लू कलर के लिए। ऐसे याद करना है। हो गया भाई तीनों, तीनों याद हो गए बेटा। क्रिस क्रॉस वंशागति क्या है बेटा? थोड़ी देर में आने वाली है, आज नहीं तो कल वाली क्लास में आ जाएगी, क्योंकि यहां टाइम मैंने कहा ना अभी कोई भी लक्षण मादा से नर और फिर वापस मादा में आ जाए, मतलब जैसे दादी कई बार नहीं तो भाई आ तो अब आई तो बिल्कुल दादी नहीं गई इस जगह, इसका मतलब वो करेक्टर दादी में था, पिता से होके उसकी पोती में आ गया। तो मतलब एक फीमेल या बीच में कोई मेल, जैसे एक तो यूं होता है कि नानी मम्मी और उसकी नानी की दो ही थी, मतलब मम्मी की बेटी, तो तीनों ही फीमेल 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 है, इसको बोलते हैं नॉन क्रिस क्रॉस इनहेरिटेंस। और एक होता है कि जिसमें मान लो मेल फिर फीमेल बीच में आ गई, फिर मेल आ गया, जो चेंज हो गए, लिंग चेंज हो गए, चाहे मेल फीमेल मेल या फीमेल मेल, ऐसे इस तरह उनको बोलते हैं क्रिस क्रॉस। और बता देंगे बेटा, आगे बता देंगे, कल ही आएगा ही। अरे नहीं होता क्या नानी ने गई जाए तो बिल्कुल ही नानी ने गई जाए, वो भाई तो बिल्कुल ही मामा ने गयो छे, ऐसे नहीं करते क्या अपन, है ना? वो तो बन गयो छे, वो ताऊ जी ने गयो छे, वो भाई तो वो फलाना जी ने गयो छे, वो वो मासी आ भाई तो बिल्कुल ही आपकी मासी ने गई छे, बिल्कुल ही सेम टू सेम, ऐसे नहीं बोलते क्या अपन? तो कोई भी अगर इनहेरिटेंस हो रहा है और उसमें बीच में मेल फीमेल ये मिक्स आ रहे, बीच में मेल फीमेल आ गया, हाँ दो फीमेल के बीच में एक मेल आ गया, वो क्रिस क्रॉस है, लिख दिया ना रितु ने, दो फीमेल में एक मेल आ गया बीच के अंदर, या दो मेल में एक फीमेल आ गई बीच में, उसको बोलते हैं क्रिस क्रॉस इनहेरिटेंस। आगे बताऊंगा बेटा, ये मॉर्गन ने दिया था, पहले शुरू में बताया था इसके बारे में। चलिए कोई बात नहीं, अब लिखते हैं अन्य उदाहरण। एक तो अब देखो ये तो मोटे मोटे हो गए बेटा, एक्स लिंक्ड जो है ना करेक्टर्स हम कितने स्टडी कर चुके हैं? तीन कर चुके हैं, चार कर चुके हैं। एक तो ड्रोसोफिला में आंखों का रंग कर चुके हैं, हीमोफीलिया कर चुके हैं और कलर ब्लाइंडनेस कर चुके हैं। कितने कर चुके हैं? तीन। याद करना बेटा तीनों के नाम, ये तीनों एक्स पर पाए जाते हैं। इसके अलावा भी कुछ है, देखो डायबिटीज इन इंसिपिडस, डायबिटीज इंसिपिडस, ये वाला जो डिजीज है डायबिटीज वाला, इंसिपिडस वाला, इसका जीन भी एक्स गुणसूत्र पे पाया जाता है। केवल नाम याद करना है इनका। तीन याद हो चुके हैं आपको पहले से ही। कौन कौन से? नंबर एक ड्रोसोफिला की आंखों का रंग, नंबर दो हीमोफीलिया, नंबर तीन वर्णांधता या कलर ब्लाइंडनेस, और चौथा आपके सामने याद हो गया नंबर चार डल के डायबिटीज इंसिपिडस। नंबर पांच Duchenne muscular dystrophy, Duchenne muscular dystrophy, ये भी एक अच्छा ये तो डायबिटीज तो जानते हो ना, मधुमेह है ना, इसके भी कई प्रकार होते हैं। यहां पर इंसिपिडस वाला है, डायबिटीज मेलाइटस ऐसे होते हैं, तो यहाँ इंसिपिडस वाला है बेटा। और ये आ गया आपका डक्कन मस्कुलर डिस्ट्रोपी। तो ये वाली डिजीज, इसको एक बार दिखा दे कैसी होती है। इसको यहां से कॉपी करके नेट पे फटाफट गूगल पे डाल दे ताकि बच्चों को पता लग जाए, छोटा करके एक बार दिखा रहे बेटा ये कैसे होते हैं, इनमें क्या क्या डिजीज मैंने, हाँ शुगर की कमी से कौन सा होता है? शुगर की कमी से तो कोई सा नहीं होता बेटा, इंसुलिन इंसुलिन की कमी से होता है। इससे पहले वाले में, इससे पहले वाला बेटा स्लाइड ही चेंज होगी, ये वाला, ये वाला नीचे वाला, ये आपको दिखाते हैं इसमें होता क्या है, डायग्रामेटिक ही दिखाते थे बेटा आपके सामने जब व्यवस्था है अपने पास। हालांकि कुछ डरावने डरावने आएंगे, मैं देखूंगा नहीं, आप ही देखोगे इनको। डरावने डरावने आएंगे कुछ, वो नहीं चल रहा है दूसरे वाला। देखना चाहोगे टाइम वैसे याद ही करोगे भाई, देखना पसंद करोगे याद ही करोगे भाई? एक तो बिल्कुल याद ही कर लो, एक आपको दिखा दे भाई ये होता है। एक बार चला रहा है, देखना है, एक बार चालू हो जाए उसके बाद फटाफट फटाफट सारे दिखा देंगे आपको, ये परमानेंट याद हो जाएंगे फिर। भाई अपने पास व्यवस्था दिखा देते हैं, दिखाना है बिल्कुल बिल्कुल दिखा रहे हैं, लेकिन देखेंगे आप ही, मेरे को मत कहना भाई सर पीछे देख लो, कई सारे ऐसे ऐसे डरावने दिखेंगे आप यूं, आपको घिन आएगी देख के उनको, या ऐसे भी होता है क्या? इसमें जरूरी नहीं है अगले वाले में भी आ सकती है, कई सारे डिजीज आएंगे अभी तो देखना चाहेंगे बिल्कुल।
ये देखो, या इसको तो ऐसे ले लेते हैं, रुक जा, इसको वापस ले। ये वाला देखो, डेकन जो मस्कुलर डायस्ट्रोफी है तो जेनेटिक डिसऑर्डर है, characterized by progressive muscle degeneration and weakness due to alteration of a protein called dystrophin. Dystrophin protein की वजह से इसमें तो कमी आ जाती है बेटा, ये एक बीमारी होती है, जेनेटिक डिसऑर्डर है, जहां पर एक डाइस्ट्रोफिन प्रोटीन की कमी से काफी जो है ना कमजोरी, वीकनेस आ जाती है बेटा, है ना, डिजनरेशन, मसल्स का डिजनरेशन शुरू हो जाता है, मतलब मसल्स मरना शुरू हो जाती है, इस तरह की बीमारी है। तो ये तो नॉर्मल चीज है, इसकी कोई दिक्कत नहीं है। इसके आगे वाले ले ले भाई, फिर तो हम भी नहीं देखेंगे, नहीं देखना है, देखना पड़ेगा सात बार। आगे वाले, इससे आगे वाले स्लाइड सात बार देखना पड़ेगा। हाँ पहले मैंने दिखाया हुआ है, यहाँ पर बच्चों को दिखाया हुआ है। ये जय देवेंद्र अहलावत ये कह रहा है हाँ सर फोन में दिखाया था आपने। ये ले पड़ा, अरे ले ले भाई एक ही को यार। इसमें क्या होता है, फ्रेजाइल एक्स सिंड्रोम, अभी दिखा देते हैं, आप ही देख लेना। देखो आपको तो नहीं आएगी गिन, इसको पता है रितु को। ये वाला कभी आपने देखा हो, ये ये इस तरह का जो है ना, एक मूवी आई थी उसकी आमिर खान की, तारे जमी पर, उसमें बच्चा होता है, आपने देखा हो तो उसका मानसिक विकास बिल्कुल रुका वाला वाला होता है। ये वाली होती है देखो, फ्रेजाइल एक्स सिंड्रोम क्या है, ये it is a genetic disorder characterized by mild to moderate intellectual disability, मतलब जो बौद्धिक जो है ना, बौद्धिक वो विकास कम हो जाता है इसके अंदर। तो ये आपको नाम याद करने हैं, फ्रेजाइल एक्स एक्स सिंड्रोम। चलिए उसे आगे वाला कॉपी करके ला। ये आप वाला मेरे वाला साफ नहीं दिख रहा, आप वाला साफ दिख रहा है सभी को। ये आंखों का अनैच्छिक दोलन, इसमें क्या होती है, आंखें अपने आप हिलती रहती हूँ, duck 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 duck, ये रहने दे इसको से, इसकी जरूरत नहीं। इसमें आंखें अपने आप हिलती जैसे आप एक जगह देख रहे हो तो आंखें जैसे कोई गुड्डी एक आती है ना, वो छोटी सी बच्चे मेले में से गुड्डी लेके आते हैं, गुड्डी ऐसी एक डॉल लेके आते हैं, बेबी डॉल, उसकी आंखें अपने आप हिलती रहती है, डक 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 डक। देखी किसी ने? मैं मेले में नहीं गए कभी, मोबाइल नहीं लाए, बूमरो बूमरो श्याम रंग बूमरो, ऐसे नहीं नहीं आता। एक मोबाइल आता है जैसे मेले में गए हो कभी, चल छैया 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 धूम मचा ले, ऐसे नहीं लाए कभी? तो वहां पर एक डॉल भी लेके आते, इसकी आंखें भी हिलती है, डक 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 हिलती रहती है, वैसे वाली डिजीज है। मोबाइल तो लेके आए होंगे, एक मोबाइल आता है उसके अंदर ऐसे दबाओ उसको यूं, बुमरो बुमरो श्याम रंग बुमरो आए हो किस बगिया से, ढक ओ खाई के पान बनारस वाला, ओ खुल जाए बंद अकल का, चल छैया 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 चल छैया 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 धूम मचा ले, टिक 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 टिक। किया भाई? और कौन सा सॉन्ग रह गया जिसमें आता है उसके अंदर दबाने पे?
आता है ना सेम टू सेम। देखो अभी कई बच्चे निकल के आए हैं, बीस रुपए वाले फोन में आता है, बिल्कुल ट्वेंटी रुपीज वाला आता है ना, सेम टू सेम ये सॉन्ग आते हैं। कोई सॉन्ग रह गया हो खाई के पान मानस वाला, ये आते बस। तो वहीं पे एक, हाँ खिलौने में, बिल्कुल बिल्कुल।
No sugar repeats.
हम्म तो यहां पर आंखों का अनैच्छिक दोलन में क्या हो रहा है, डक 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 आके उस बेबी डोल की तरह हिलती रहती है। हाँ निम्बूड़ा रह गया, निम्बूड़ा निम्बूड़ा निम्बूड़ा, एक वो भी आता है उसके अंदर। चलो अभी डेंजरस नहीं है, कुसुम रुक जा, आगे वाला दिखाओ जी इनको। स्यूडो रिकेट्स, ये भी ज्यादा कोई डेंजरस नहीं है। इमेजेस दिखा। चलो ये भी आभासी रिकेट्स, इसको भी छोड़ो, इससे आगे वाला ले, दांतों का एनिमल दिखा। पिक्चर अभी बाकी, अभी तो बहुत डिजीजेज आएंगी, मैं सारी दिखाता हूं आपको सारी की सारी। ये है defective enamel of teeth, enamel मतलब दांत तो खराब हो गया, ये भी ज्यादा खैर डेंजरस नहीं है। ये दिखाओ इनको, तो बड़ा कर इसको, बड़ा कर, देखो साफ दिख रहा है, और बड़ा कर इसको फोटो कोई। रितु कह रही दांतों का डिफेक्टिव एनिमल, ये सारे एक्स लिंक्ड क्रोमोसोम है। अब वाई पे चलो, अब वाई वाले डेंजर आएंगे, इनको वाई वाले दिखा दो, आतो आती वापस ले बेटा। ये वाई, अभी एक्स के सारे नाम याद करने आपको मैंने पूरे बता दिए बेटा। वाई वाले देखो, वाई में सबसे पहला है टीडीए बनाने वाले जीन, इसको छोड़ दे, रुक जा। ये कान की त्वचा पर बालों का उगना, ये भी कोई दिक्कत नहीं। ये ले वेब्ड टोज, ये वाला, ये वाई वाले आ गए वाई। अभी डरी नहीं है, अभी तो डरना बाकी है, अभी देख इसका, ये भी ज्यादा नहीं है, इसमें तो क्या वो अंगुलियां जुड़ी हुई आती है ऐसे, देखो ये दोनों अंगुलियां जुड़ी हुई है, वेब्ड टोज बोलती है, ये वाई पर पाए जाते हैं ये वाले वाई, देखो ये ये यहां तक जुड़ी हुई है ऐसे, ये बोलते हैं वेब्ड टोज। इसका जीन कहां पर पाया जाएगा भाई? वाई के ऊपर। किस पर मिलेगा? वाई पर। सर्वा उल्टी वाली कहानी सुनाओ मतलब प्लीज।
उल्टी पार्टी उल्टी वगैरह।
हाँ?
मगरमच्छ वाले
अच्छा उल्टी वाली <laughs> चलो चलो बाद में सुना दे। चलो ये वेब टोज बेटा जहां पे टांग जुड़ी होती है, ये वाई पर पाए जा रहे, वाई पर, एक्स पर नहीं है। अब अब किस पर आ गए? वाई पर। यस बच्चों ने कह दिया वाई पर आ गए। फटाफट दूसरा और फटाफट दिखा दिया, देख ही रहे थे। ये अब की बार देखना चमड़ी कैसे हो जाती है इसके अंदर, प्रो, प्रोक्यूपाइन, इसमें कांटे हो जाते हैं चमड़ी के ऊपर। प्रोक्यूपाइन क्या होते हैं? कांटे, इसमें कांटे होंगे चमड़ी के ऊपर। ये वाला इसको दिखाओ, ये दिखाओ, ये बच्चों को दिखाओ, बड़ा करो इसको, इसको अभी के अभी बड़ा करो, इसको खिलाओ पिलाओ।
बच्चे के जो है ना चमड़ी पे कांटे उड़ गए, पीछे तो देखो, पीछे देखो, पीछे ये वाला देखो, उधर दिखाओ इनको, दिखाओ, ये वाले कांटे उग गए बॉडी के ऊपर, इसको बोलते हैं प्रोक्यूपाइन स्किन। कल टेस्ट है क्या? बिल्कुल बेटा, टेस्ट हमेशा होता है, यही है डेंजरस। अभी और ले चलो जी दूसरा दिखाओ, ये किस पर पाए जाते हैं? प्रोक्यूपाइन स्किन वाली डिजीज, वाई करेक्टर बेटा, वाई पर पाए जाते हैं। आगे वाला, इससे आगे वाला। अब देखो एक्स और वाई दोनों के, एक्स वाई दोनों पर पाए जाने वाले। यह है जीरो डर्मा पिगमेंटोनिया, जिस पर ये ले, ये दिखाओ इसको, इनको ये दिखाओ, मुझे नहीं देखना। बड़ा करो इसको, बड़ा करो, हाँ, इसको बड़ा करो, देखो और बड़ा करो इसको, देखो देखो, छी सुमन मुकेरा करी छी छी, देखो भाई डिजीज का नाम क्या बताया इसका, एक बार डिजीज का नाम दिखा दे इनको, दूसरी ओर दिखा दे, ये दिखा दे इनको, ये ज्यादा पसंद आएगी मुझे पता है, ये बच्चों की फेवरेट है ये वाली, ये दिखा, फेवरेट है ये, ये आपकी फेवरेट है, ये देख लो। हम तो आपको देख रहे हैं, मेरे को नहीं देखना, इधर देखो, डिजीज सीखो। इसका मतलब मेरे हो रहा है क्या जीरो, वो क्या है जीरो डर्मा पिग, जो पिगमेंट होली मेरे थोड़ी हो रहा है, हो गया ये वाला डेंजरस का भी डेंजरस आ गया ना अब तो। चलिए आगे चलिए, इसको हटाओ, उसे आगे वाला दिखा। डिजीज का नाम क्या बताया देख लेना इसका, जीरो डर्मा पिगमेंटोसम। अभी आ रहा है एपिडर्म, भाई अंडू कर वापस क्या कर दिए, हम्म अब आ रहा है एपिडर्मल बुल्लोसा, ये दिखाओ इनको, ये दिखाओ, ये दिखा, ये देखो उधर हाथ में क्या हो गया, देखो भाई कौन सी डिजीज है, एपिडर्मोलाइसिस बुलोसा या एपिडर्मल बुलोसा। देखो आप, नहीं देखो और देखो, चलिए हटा, और और हो गया ना पूरा, और रह गया नीचे आगे वाले स्लाइड में देख, बस हो गए पूरे। चलिए वापस देख लो अब इनके नाम भाई, ये सारे के सारे फ्रेजाइल, बड़ी कर बेटा स्लाइड बढ़ा इसकी। ये डिजीज है जो एक्स और वाई पर या दोनों पर पाई जाती है। एक बार फिर से देख लेते हैं। देखिए हमें तीन तो पहले पढ़ चुके हैं। सबसे पहला है ड्रोसोफिला का आई कलर, दूसरा आपका था हीमोफीलिया और तीसरा था कलर ब्लाइंडनेस, चौथा आपका हो गया डायबिटीज इंसिपिडस, पांचवा हो गया डक्कन मस्कुलर डिस्ट्रोफी, छठा हो गया फ्रेजाइल एक्स सिंड्रोम, सातवां हो गया निस्टेगमस या आंख का अनैच्छिक दोलन, सातवां हो गया स्यूडो रिकेट्स, डिजीज का नाम है स्यूडो रिकेट्स, मतलब रिकेट्स ही होती है लेकिन पूरी रिकेट्स टाइप की नहीं होती है। और नवा हो गया दांतों का जो इनेमल है वो खराब हो जाना। तो ये सारे के सारे ये प्रभावी है, दोनों दोनों प्रभावी जीन होते हैं इसके, ये सारे के सारे एक्स गुणसूत्र के करेक्टर्स है जो एक्स पर पाए जाते हैं। अब लेते हैं वाई पर, वाई पर पाए जाने वाले, तो ऐसे लक्षण जिनकी वंशागति वाई गुणसूत्र पर होती है, जिनकी जीन वाई गुणसूत्र पर होती है, इनको वो केवल नर ही लेके जाएगा, क्योंकि वाई तो केवल किसमें होता है भाई, नर में होता है। तो वाई गुणसूत्र की जो जीन है उसको तो कौन लेके जाएगा अगली पीढ़ी में, केवल नर ही लेके जाएगा। सही है भाई, सही है। तो इनको होलेंड्रिक भी बोलते हैं। देखो होलेंड्रिक जो वर्ड होता है ना बेटा, होलेंड्रिक, होलेंड्रिक वो नर के लिए आता है। होलेंड्रिक किसके लिए आता है, नर के लिए। तो होलेंड्रिक लक्षण कहते हैं इनको। ये लक्षण केवल नर में ही पाए जाते हैं, क्योंकि वाई पर पाए जाने का मतलब मादा में तो होगा ही नहीं, डिजीज ही नहीं होगी। तो ये सारी जो बीमारी आपको दिखाई डरावनी डरावनी दिखाई थी ना अभी, ये बच्चियों में नहीं होगी। बधाई हो बेटा, सारी बेटियों को बधाई हो, इनको कभी नहीं होगी। लास्ट वाले हो सकती है, लेकिन ये दोनों वाले थे ना, ये भी फूल सकते हैं, ये ये दो तो हो सकती है क्योंकि एक्स वाई दोनों पे होती है। तो वाई पर कौन कौन सी है देखो, एक तो हाइपरट्राइकोसिस, जो कान है ना कान, इसके ऊपर यहाँ बाल उग जाते हैं यहाँ पर, ये देखो इधर, ये ऐसे लंबे लंबे बाल, इतने तो नहीं, थोड़ा सा इतने थोड़े छोटे होते हैं, इतने ही पाए जाते हैं, है ना भाई। तो ये भी इतने नहीं, गलत बता रहा है, इतने नहीं, थोड़े छोटे इतने से, है ना भाई। तो ये हाइपरट्राइकोसिस जो है ना बेटा, ये कान की त्वचा पर लंबे लंबे बालों का पाया जाना, ये केवल वाई पे होता है। आप देखना बहुत सारे आपको जो थोड़े उम्र दराज व्यक्ति होंगे उनके कानों में बाल मिलेंगे, लेकिन महिला पे नहीं मिलेंगे, क्योंकि महिला पर इसलिए नहीं मिलेंगे, क्यों? क्योंकि महिला में वाई होता नहीं है, इसका करेक्टर तो किस पे होता है, वाई पे होता है, ठीक है। टीडीए बनाने वाली जीन, टीडीएफ का पूरा नाम होता है टेस्टिस डिटरमाइनिंग फैक्टर, टेस्टिस वृषण डिटरमाइनिंग फैक्टर। तो ये भी नर में ये वाली जीन भी, टीडीएफ बनाने वाली जीन भी किस पे पाई जाती है भाई, वाई पर ही पाई जाती है, ठीक है। उसके बाद में आ जाओ प्रोक्यूपाइन स्किन, अभी कांटे से उगे थे ना चमड़ी के ऊपर, ये भी वाई पर पाई जाती है, किसी बच्ची में कभी नहीं मिलेगी, केवल पुरुष में मिलेगी। वेब्ड टोज, वेब्ड टोज का मतलब जुड़ी हुई थी ना वो पंजा, वो वाला भी केवल पुरुष में मिलेगा, महिला में बच्ची में नहीं मिलेगा।
ठीक है, अगर मिल रहा है तो कोई और कारण हो सकता है बेटा, वो जेनेटिक डिजीज नहीं है, फिर कुछ और कारण हो सकता है उसका। तो क्या सारे के सारे नाम याद कर लोगे भाई? कर लेंगे। अब आ जाओ, एक्स और वाई दोनों पे हो तो इसका जीरोडर्मा पिगमेंटोसम, जीरोडर्मा पिगमेंटोसम जो डिजीज है उसका जीन एक्स पर भी होता है, वाई पर भी होता है। हाँ ये ठीक है, ये जुड़े हुए हैं क्या फ्रेंड के? वो तो यहां पर भी बताते हैं कि यहाँ हॉस्टल में एक बच्ची के है, लेकिन वो अलग प्रॉब्लम हो सकती है बेटा, हमेशा पुरुष में मिलेगी जुड़े हुए वाली। एपिडर्मोलाइसिस बुलोसा अभी आपको मैंने बता दिया, ये डिजीज दोनों लिख लेना इनको, जीरोडर्मा पिगमेंटोसम, एपिडर्मल एपिडर्मोलाइसिस बुलोसा, ये केवल किस में पाए जाते हैं? एक्स और वाई दोनों पाए जाते हैं। ये वाले बाकी जो बच गए वाई पर पाए जाते हैं, इससे पहले वाले जो पढ़े थे वो सारे के सारे एक्स पर पाए जाते हैं। तो मेरे हिसाब से केवल आपको इनके नाम याद करने पड़ेंगे, कौन से वाले जीन का, कौन से लक्षण का जीन वाई पर है, कौन से का एक्स पर है, कौन से का दोनों पर है। नेक्स्ट, अब लेते हैं क्रिस क्रॉस वंशागति। अभी थोड़ी देर पहले पढ़ रहे थे ना, क्रिस क्रॉस वंशागति किसे कहते हैं, आ गया बेटा। लिंग सहलग्न वंशों जो लक्षण होते हैं उनकी वंशागति के प्रकार पढ़ रहे हैं। सबसे पहला है क्रिस क्रॉस इनहेरिटेंस, मतलब क्रिस क्रॉस वंशागति। इसमें क्या होता है, नर या मादा पैतृक के द्वारा एक्स संलग्न जीन को विपरीत लिंग वाली संतति के द्वारा उसकी ग्रांडसन मतलब पोता या ग्रांड डॉटर पोती, पोती और पोता के लिए भी ग्रांड डॉटर ग्रांडसन आता है, और दोहिती के लिए भी आता है बेटा, दोहिती जिसको बोलते हैं दोहित्रा दोहित्री, तो वहां के लिए भी आ गया। तो यहां पर क्या हो रहा है देखो, नर या मादा में से क्या होगा, एक्स पे होगा और विपरीत लिंग वाली संतति के द्वारा, मतलब बीच में एक विपरीत लिंग की आएगी। विपरीत लिंग कैसे, जैसे मेल है उसके बाद बीच में फीमेल आ गई, फिर मेल आ गया। बताओ ये कौन सा वाला करेक्टर हो गया, दादा से पोता, दादा से पोता, दादा है ना, नहीं नहीं, नाना से दोहिता, नाना से दोहिता हो गया ना भाई, नाना फिर मम्मी और ये खुद, ऐसे ऐसे यूं भी हो सकता है कि एफ एम एफ मतलब female to male, male to female. ये कौन सा हो गया, ये हो गया दादी से पोती। हाँ, नाना से नवासा कह दो, दोहिता कह दो, एक ही बात है। वो दादी से पोती होगी, इस तरह से आएगा, मतलब बीच में कोई दूसरे विपरीत लिंग आएगा, उसी को बोलते हैं क्रिस क्रॉस वंशागति। ठीक है, अब एक एक को ले लेते हैं, कौन कौन से इसके एग्जाम्पल्स है। सबसे पहला है डायाजेनिक या डायागाइनिक, डायाजेनिक या डायागाइनिक। अब इसमें पिता से पुत्री, पुत्री से दोहिता, डायाजेनिक या डायागाइनिक क्या हो गया भाई, इस प्रकार की वंशागति में क्या होगा, लक्षणों की वंशागति होगी पिता से पुत्री और पुत्री से दोहिते में जाएंगे, मतलब नाना से दोहिता, diagynic, father daughter grandson.
दादा से पोती कहां होगी भाई? दादा से पोती कैसी होगी बेटा? पिता से पुत्री में चला गया तो पोती वाला सिस्टम ही खत्म हो गया ना भाई। नवीन ओला जी, दादा से पोती कैसी हो बेटा? ये पहले वाला का बता रहा हूँ नहीं। हाँ, नाना से नवासा या नाना से दोहिता, बिल्कुल। इसको बोलेंगे डायागाइनिक। इसका नाम डायागाइनिक क्यों पड़ा? गाइनिक वर्ड किसके लिए आता है? गाइनिक किसके लिए आता है बेटा? गाइनिक, गाइनिक वर्ड किसके लिए आता है? फीमेल के लिए या मेल के लिए? जैसे गाइनोलॉजी किसकी स्टडी करते हैं? फीमेल के लिए आता है ना, फीमेल डॉटर जरूरी नहीं, फीमेल के लिए आता है बेटा, सी के लिए आता है बिल्कुल। तो इसका डायागाइनिक नाम क्यों पड़ा? क्योंकि जो गाइनिक मतलब फीमेल है ना, उसके डाया मतलब दोनों तरफ मेल है, इधर पिता है इधर पुत्र है। डायागाइनिक याद ऐसे रखना है, डाया मीन्स दो, गाइनिक यानी गाइनिक महिला है और उसके दोनों तरफ डाया मतलब दो है, दोनों ही मेल है, इधर पिता है इधर पुत्र है। तो कहां से कहां चला गया? दादा से वो नाना से दोहिते में चला गया बेटा। समझ में आया भाई? डायागाइनिक कैसे हुआ? गाइनिक मीन्स महिला और डाया मीन्स दोनों तरफ मेल है, तो इसको डायागाइनिक कह दो, डायाजेनिक कह दो, इस तरह से याद कर लेते हैं। तो इस प्रकार की वंशागति में क्या होगी? लक्षणों की वंशागति पिता से पुत्री में, पुत्री से दोहिते में होती है, मतलब फादर से डॉटर, डॉटर से उसके ग्रैंडसन। समझ में आ गया भाई? हाँ, मादा के लिए होता बिल्कुल सही बात है, लेकिन थोड़ा लेट हो रहे हैं दिनेश कुमार जी मीना साहब, रिफ्रेश करो बेटा वीडियो को। नाना से दोहिता डायागाइनिक डायाजेनिक, नाना से दोहिता डायागाइनिक डायाजेनिक। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आ गया डायएंड्रिक। एंड्रिक शब्द किसके लिए आता है बेटा? एंड्रोसियम, एंड्रिक, एंड्रिक, एंड्रिक पुरुष के लिए आता है बेटा, मेल के लिए। गाइनो शब्द हमेशा फीमेल के लिए आता है, एंड्रोइसियम या एंड्री शब्द आता है मेल के लिए। तो अब की बात देखो डायएंड्रिक है, मतलब एंड्रिक मीन्स पुरुष है और उसके दोनों तरफ डाया मीन्स दोनों तरफ जो है ना फीमेल है बेटा, दोनों तरफ क्या है? फीमेल। तो दादी से पौ नहीं, हाँ दादी से पोती होगी क्या? यस। मदर से सन, सन से ग्रैंड डॉटर, दादी से पोती, दादी से पोती डायंड्रिक, डायंड्रिक, दादी से पोती डायंड्रिक, डायंड्रिक, दादी से पोती। अगर कोई करेक्टर दादी से पोती में जा रहा है तो वो क्या कहलाएगा भाई? वो कहलाएगा डायंड्रिक। तो एंड्रिक मीन्स पुरुष, डाई मीन्स याद करने का तरीका, दोनों तरफ महिलाएं, एक तरफ मम्मी आ गई, एक तरफ बेटी आ गई, तो मम्मी दादी हो गई, बेटी पोती हो गई दादी की। ठीक है, चलिए और आगे बढ़ जाइए।
थोड़ा सा इस पर ध्यान दे लेते बेटा, कॉकरोच की पीडीएफ की बजाय थोड़ा सा अभी डलवा देंगे, है ना, अब दोबारा मत लिखना, डलवा देंगे बेटा। अब आ जाओ नॉन, कितने बच्चों को आ गई डायाजेनिक, डायागाइनिक, उसमें तो क्या होगा, महिला और डाया पुरुष। डाई एंड्रिक, बीच में कौन होगा, पुरुष, दोनों तरफ क्या हो जाएगी, महिलाएं, एक तरफ मदर हो जाएगी, एक तरफ बेटी हो जाएगी। इस तरह के जो है ना, ये समझ में आ गया, क्लियर हो चुके भाई, याद भी होनी चाहिए, ऐसे नहीं मैं कंफ्यूज हो गया एग्जाम में जाके, मुझे तो याद नहीं आ रहा, मैंने तो पक्का याद किया था लेकिन मैं तो भूल गया। तो ऐसे याद करना भाई, डाया एंड्रिक, मैं एंड्रिक, डाया, इधर मम्मी है इधर बेटी है, ठीक है। डाया गायनिक, मैं महिला, इधर मेरे जो है ना फादर है, इधर बेटा है, ऐसे। अब आ जाओ non criss cross, non criss cross, यहां पर सेम ही चलेंगे सारे के सारे, female female female, male male male, same चलेंगे सारे। जैसे नर या मादा जो है ना सेम ही चलेगा पूरा पूरा ही, सारे के सारे। देखो इस प्रकार की वंशागति में नर या मादा पेतर के द्वारा लिंग संलग्न लक्षणों को समान सेक्स वाले, वही लिंग चलेगा बेटा, चाइल्ड के द्वारा ग्रांड सन या ग्रांड डॉटर में, मतलब सारे सेम आएंगे बेटा, female female female, male male male, तीनों ही सेम आएंगे, ठीक है। सबसे पहले आ गया होलोजेनिक या होलोगाइनिक। अभी पहले थोड़ी देर पहले बात हुई थी, गाइनिक क्या होता है, महिला के लिए आता है, होलो में संपूर्ण, सारी की सारी, तो पूरी की पूरी फीमेल्स आएंगी, मतलब कौन आ गई, मदर, वापस ले बेटा इसको, मदर डॉटर ग्रांड डॉटर, यानी कि नानी से दोईती, तीनों ही महिलाएं आ गई, नानी भी महिला है, नानी महिला होती है श्योर हंड्रेड परसेंट, नानी महिला नहीं होती, नानी महिला होती है भाई, तो नानी महिला, फिर मदर महिला और दादी वो नानी की दोईती भी महिला, तो तीनों फीमेल आ गई ना, एफ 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 एफ, तो सारी होलो गायनी की तो याद करना ही बहुत ईजी है, होलो गायनी, गायनी की यानी फीमेल, होलो यानी कि सारी की सारी, ठीक है। हम्म चलो कईयों को मजा आ गया, नानी नानी याद आ गई, बोला नानी महिला होती है, और हाँ मेरी नानी तो महिला थी, मुझे याद आ गया, अचानक याद आ गया, है ना भाई। तो ऐसे लक्षण देखो कहाँ से कहा रहे हैं, माता से किसमें जा रहे हैं, दूसरा आगे वाला ले लीजिएगा, चलो हो गया वो। उसके बाद दूसरा आ गया डाई एंड्रिक, डाई एंड्रिक ये तो हो चुका ना पहले, उससे आगे आएगा, हाँ ये वाला। तो होलेंड्रिक, बताओ होलेंड्रिक में क्या होगा, होल एंड्रिक होंगे, मतलब सारे पुरुष होंगे, पुरुष पुरुष पुरुष, दादा से फोथा, दादा से पोता, दादा से पोता। ये तो होल एंड्री की तो वर्ड बहुत ईजी है, होल यानी संपूर्ण, एंड्री यानी पुरुष, होल यानी संपूर्ण, गायनिक यानी फीमेल, सारी महिलाएं, ठीक है। चलिए अब बाकी कल ले लेंगे। कितने बच्चों को यहां तक क्लियर हो गया? थोड़ा डिस्टर्बेंस हो गया नहीं तो और अच्छा पढ़ लेते आज, दस पंद्रह बीस मिनट का खराब हो गया टाइम।
कल कर लेंगे पूरा इसको, कल जेनेटिक्स आपकी पूरी हो जाएगी बेटा, क्योंकि बाकी टॉपिक क्या हमने पढ़ा रखे हैं उसमें डाल भी रखे हैं, और आगे वाले जो है ना वो पढ़ा रखे। दादा पोता फादर, बेटा दादा फादर पोता लिखता ना, पहले बीच में पोता आएगा, मतलब दादा फिर पोता आएगा फिर फादर आएगा, है ना। है मनोज नैनावत जी लिख रहे हैं। कल पूरा कर लेंगे, परसों से फिर नया करेंगे। काका जी कब आएंगे? काका जी अभी आएंगे छह बजे, है ना, छह बजे आते ना, छह बजे काका जी छह बजे आएंगे। मैंने सोचा भाई ये क्रिस क्रॉस वंशागति में काका जी कब आएंगे, पापा भी आ गए, दादा भी आ गए, नाना भी आ गए, सब आ गए, काका जी कब आएंगे? फिर मेरे को अचानक समझ में आ गया तुरंत ही, भाई काका जी राधे श्याम जी को बोल रहे हैं आप, है ना। ठीक है भाई, चलिए भाई रमेश जी कह रहे हैं ग्रेट हो, धन्यवाद उनका इतना स्नेह प्रेम दिखाने के लिए। काका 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 मतलब नहीं नहीं वंशा के थोड़ी काका काका काका, श्वेता बोल रही है। ठीक है, काका जी क्लास किस सब्जेक्ट भी होगी? क्रॉप्स पढ़ा रहे, क्रॉप्स क्रॉप्स फसल पढ़ा रहे, फसल उनको बढ़िया सुपर, उनकी फसल सारी फसल वो उनके तो सारी सुपर है। जय राजधानी बेटा हो, बहुत अच्छा करो। थोड़ा सा डिस्टर्बेंस के लिए बेटा फिर से मुझे थोड़ा सा खेद प्रकट करूंगा, और सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। कल जेनेटिक्स पूरी कर रहे हैं, और अभी मैं बात करता हूँ उससे सितंबर वाली भी कर लेता हूँ। भाई वंश कह रहे हैं कि सितंबर में होने, होने वाली है, कोई समाचार है क्या ऐसे? हाँ हाँ लाइव चलेगा बेटा, अभी डल जाएगा उसका। लेकिन काका आपसे ऐसे बात नहीं कर पाएंगे, इंटरेक्शन नहीं कर पाएंगे, है ना। काका तो बस मस्ती में पढ़ाई में ध्यान देते हैं, वो वो बातें बातें में ज़्यादा बिलीव नहीं करते। पीछे वाली इसी में मिलेगी बेटा, पीछे वाली कहाँ मिलेगी एक बार दिखा दे इनको। पीछे वाली कैसे देखते बेटा, पीछे की क्लासें कैसे ढूंढे, जिनका पूरा हो गया और जिनको जाना चले जाए, समझ में आ गया उनके। पीछे वाली कैसे ढूंढे, आओ पहले यूट्यूब पे जाए, यूट्यूब पे यहां पर टाइप करें राजधानी एजुकेशन, ये आ गया ना, खुल गया। आप यहां पर सर्च करें Rajdhani Educational Group Pachkodia तो ऐसा खुलेगा। फिर यहाँ वीडियोज पे जाए, वीडियो से बढ़िया प्लेलिस्ट पे जाए। इस वीडियो के भी आगे वाली प्लेलिस्ट आती है मोबाइल में तो किस सकते ही हूँ आठ आठ ही किसक जाते हैं तो प्लेलिस्ट आ जाती है। प्लेलिस्ट में आपको किसका देखना है, मोटिवेशन देखना है। इक्कीस वीडियो पड़े हैं यहाँ मोटिवेशन के, इक्कीस। आपको फिजिक्स देखनी है, दस वीडियो पड़े हैं। आपको फिजिक्स के डबल है क्या, इलेक्ट्रो के चैप्टर वाइज अलग अलग है।
इलेक्ट्रो
आपको अगर मैथ के देखने हैं तो इक्कीस वीडियो पड़े, ये पड़े, ऐसे ऐसे करते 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 कहीं अपना भी तो मिलेगा फोल्डर भाई, अपना भी दिन आएगा। कहाँ है ये वाला, चार ही कैसे पड़े,
लाइव है ना तो डले नहीं।
डाले नहीं लाए तो अभी यहां पर मिलेगा, अभी डाल देंगे उनको सबको, यहां पर पूरे एक साथ मिल जाएंगे आपको, अभी डलवा देंगे बेटा इनको ना, यहां पर मिल जाएंगे।
Test series, test series mobile app है बेटा, Rajdhani Educational Group Pachkodiya के नाम से मोबाइल ऐप है। आप चाहो तो डायरेक्ट आप सर्च कर सकते हो गूगल प्ले स्टोर में ऐप को, वहां पर चलती है। और वो अभी छह बजे लगेगा इंग्लिश मीडियम का। आज प्लांट पैथोलॉजी आएगी। आज सारे JET वाले बच्चे जो है ना, डिजीज मैंने खूब पढ़ाई बेटा, बीमारियां बाहर हॉस्टल के बाहर वाली क्लास में दिखा दिखा के पढ़ाई हुई है, पीली पीली वो पत्तियों पे पीले पीले धब्बे, ये धब्बे वो धब्बे खूब पढ़ाए हुए। और हाँ, जेनेटिक्स के पूरे वीडियो है, जेनेटिक्स के पूरे हैं, काफी सारे जो है ना पूरे भी है, काफी सारे उसमें मोबाइल ऐप के अंदर बेटा, जितना हम पढ़ा पाए उतने तो हमने पूरे डाल दिए। दिनेश कुमार जी मीणा कह रहे ट्वेल्थ, ट्वेल्थ का भी बेटा इनको पढ़ते रहो, यही तो ट्वेल्थ में आने। काका जी क्लास और टेस्ट दोनों टकरा गए। आप टेस्ट प्री पीजी वाला बाद में दे लेना बेटा, प्री पीजी का टेस्ट तो कल शाम तक ओपन ही रहेगा, तो पहले काका जी क्लास लेके फिर दे लेना, ठीक कुसुम? प्री पीजी का तो कभी भी दे सकते हो आप, चौबीस घंटे में कभी भी दे सकते हो, कल शाम को छह बजे तक लग जाएगा वो तो। कुसुम बेटी लिख दे भाई, ओके सर समझ में आ गया। प्री पीजी का टेस्ट तो कभी भी दे सकते हो आप, जरूरी नहीं छह बजे देना, छह बजे जरूरी नहीं बेटा, उसको तो कभी भी दो आप, सात बजे दो, आठ बजे दो, रात को बारह बजे दो, है ना, कभी भी आपको मन हो जाए भाई मेरा अभी इस समय थोड़ा ठीक मूड है, है ना, इस समय उस समय दे दो। प्री पीजी में तो कोई दिक्कत ही नहीं, प्री पीजी का तो ओपन रहता है हमेशा ही, ओपन तो उसका भी रहता है, लेकिन उसकी प्राइस वाला निकल जाता है, वो सात बज के तेरह मिनट में प्राइस वाला निकल जाता है रिजल्ट, बाकी तो वो भी ओपन ही रहता है। लेकिन प्री पीजी में तो कोई रिजल्ट वो है ही नहीं, लपड़ा कभी दे लो आप, ठीक है बेटा। तो कल अभी शाम को साढ़े सात बजे मिलेंगे धांसू क्लास में। भाई जो बच्चे अभी आए हैं ना, उस साढ़े सात बजे फिर से आना, बहुत मजा आने वाला है। तब तक के लिए जय हिंद, जय राजधानी, नमस्कार, शब्बा खैर, सत श्री अकाल, वाहे गुरु दी फतेह, खुदा हाफिज, अल्लाह हाफिज, राम राम सा।